नमस्ते, खुश रहो बिटिया। मैं JVN doctor S Bundela, professor, faculty of education and methodology, Jayoti Vidyapeeth women's university, Jaipur, Rajasthan. आज का subject state administration in India, जिसमें टॉपिक गवर्नर, राज्यपाल, हम उसकी बात करेंगे। राज्य प्रशासन में गवर्नर जो है सबसे महत्वपूर्ण पद है। भारत में राज्यपाल का चयन अमेरिका की तरह नहीं होता है, बल्कि राष्ट्रपति के द्वारा उसे नियुक्त किया जाता है। वर्तमान समय में गवर्नर के पास उतनी शक्तियाँ नहीं हैं जितने ब्रिटिश काल में हुआ करती थी, बल्कि राष्ट्रपति की तरह ही राज्य में ये एक नाममात्र की कार्यपालिका का प्रतीक है। पूर्व में इसे राज प्रमुख भी कहा जाता था। एक नवंबर 1956 से पहले कई राज्यों में इसे राज प्रमुख कहा जाता था। भारत के संविधान के अनुच्छेद एक सौ तिरपन में एक राज्यपाल होने की बात कही गई है। राज्य की सभी कार्यपालिका शक्तियाँ इसी में निहित होती हैं। राज्यपाल के योग्यता की बात करें, क्वालिफिकेशंस की बात करें, तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ सत्तावन में इसके बारे में बताया गया है, जिसमें सबसे पहली योग्यता वह भारतीय होना चाहिए, अर्थात भारत का नागरिक होना चाहिए। दूसरा, उसने 35 वर्ष की आयु 35 ईयर कंप्लीट कर ली हो। तीसरी योग्यता, संसद या राज्य विधानमंडलों के किसी एक सदन का वह सदस्य भी न हो, अर्थात न तो संसद या राज्य विधानमंडल, इनमें से किसी भी सदन का वो सदस्य नहीं होना चाहिए। इसके अलावा वह किसी लाभ वाले सरकारी पद पर भी काम न कर रहा हो। इसके बाद अगर अपन राज्यपाल की नियुक्ति की बात करें तो इसकी नियुक्ति भारतीय संविधान के अनुच्छेद 155 में बताया गया है कि राष्ट्रपति अपने हस्ताक्षर और मोहर के द्वारा एक वारंट जारी करके इसकी नियुक्ति करेगा।
इसके अलावा शपथ की बात करें, औत की बात करें, तो राज्य में उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश के द्वारा, या अगर वो नहीं है तो कोई सीनियर जज हो उसके द्वारा राज्यपाल को शपथ दिलाई जाती है। इसके अलावा कार्यकाल की बात करें, टेन्योर की बात करें, तो भारतीय संविधान के अनुच्छेद एक सौ छप्पन, वन फिफ्टी सिक्स में बताया गया है कि राज्यपाल राष्ट्रपति के इच्छा अनुसार पद धारण करेगा और इसका कार्यकाल पाँच वर्ष तक का होगा। हाँ, अगर राष्ट्रपति चाहे तो इसे पहले भी पद से हटा सकता है, अर्थात उसकी इच्छा पर ये पद पर काम करते हैं। इसके बाद बात करते हैं राज्यपाल की शक्तियाँ और कार्यों के बारे में, पावर्स एंड फंक्शंस के बारे में, जिसमें सबसे पहली है कार्यपालिका शक्तियाँ, एग्जीक्यूटिव पावर्स। इन शक्तियों में वह राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति करता है और मुख्यमंत्री की सलाह पर अन्य मंत्रियों की नियुक्ति करता है। इसके अलावा राज्य के लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की नियुक्ति भी करता है। इसके अलावा वह विश्वविद्यालय का कुलाधिपति भी होता है। इसके अलावा वह मंत्रियों के विभागों को बांटता है और उससे संबंधित नियम तैयार करवाता है। इसके अलावा राज्य के लोकायुक्त की नियुक्ति भी करता है, अर्थात उसी के द्वारा उसे नियुक्त किया जाता है और शपथ ग्रहण की व्यवस्था वही करवाता है, वही करता है। इसके अलावा बात करते हैं विधायी शक्तियों की, लेजिस्लेटिव पावर्स की, जिसमें सबसे पहला वह विधानसभा के सत्र को भंग कर सकता है, विधानसभा सत्र को आहूत करता है। इसके अलावा विधेयकों पर हस्ताक्षर कर उसे कानून का रूप देता है और वह विधानमंडल को संबोधित भी करता है, अर्थात अभिभाषण भी उसमें देता है। इसके अलावा न्यायिक शक्तियों की बात करें, जुडिशियल पावर्स की बात करें, तो अनुच्छेद एक सौ इकसठ में इसके बारे में बताया गया है, जिसके तहत किसी भी राज्य के अपराधी के दंड को वो क्षमा कर सकता है, उस पर विराम लगा सकता है, उसमें परिवर्तन कर सकता है। इसके अलावा मृत्युदंड को वह क्षमा नहीं कर सकता है। जैसे राष्ट्रपति के पास पावर है, वैसे मृत्युदंड मिले किसी अपराधी की वह सज़ा को क्षमा नहीं कर सकता है। इसके अलावा चौथी शक्ति है स्वविवेकीय शक्तियाँ।
इस शक्ति में मुख्यमंत्री की वह सबसे पहले नियुक्ति कर सकता है। राज्यपाल को अगर लगे कि कहीं स्पष्ट बहुमत किसी दल का नहीं है तो वह विवेक से किसी भी पार्टी के नेता की मुख्यमंत्री रूप में नियुक्ति कर सकता है। इसके अलावा मंत्रिमंडल को वह पद से हटा सकता है। अनुच्छेद एक में इसके बारे में बताया गया है। इसके अलावा इसमें विधानसभा को भंग करने की इसको शक्ति है। वह अनुच्छेद एक सौ चौहत्तर में इसके बारे में प्रावधान किया गया है। इसके अलावा राज्य में आपातकाल के लिए राष्ट्रपति को सलाह दे सकता है। मान लीजिए राज्य में राष्ट्रपति शासन अगर लगना है तो इसके लिए राज्यपाल राष्ट्रपति को सलाह दे सकता है कि साहब यहाँ पर संवैधानिक तरीके से काम नहीं हो रहा है, तो उनकी सिफारिश पर राष्ट्रपति या राष्ट्रपति शासन लगा सकते हैं। इस प्रकार की बात अनुच्छेद तीन सौ छप्पन में बताई गई। तो ये सभी बातें शक्तियों और कार्य के संबंध में थी। अब बात करते हैं राज्यपाल की स्थिति और भूमिका को लेकर, position and role of governor. इसमें सबसे पहले संवैधानिक अध्यक्ष के रूप में, अर्थात एज ए कॉन्स्टिट्यूशनल हेड, इस रूप में राज्यपाल चूँकि वो जनता के द्वारा नहीं चुना जाता है, राष्ट्रपति उसे मनोनीत करता है और वो अपना जो भी कार्य करेगा वो मंत्रिमंडल की सलाह पर करता है। और अगर अपन स्वयं की शक्तियों की बात करें तो तो कभी कभार उसका प्रयोग करता है, वो भी विशेष परिस्थिति में। तो इसलिए इस रूप में वह संविधान का केवल अध्यक्ष के रूप में काम करता है। दूसरी स्थिति भूमिका की बात करें तो केंद्र के प्रतिनिधि के रूप में, as a representative of centre, इस रूप में अनुच्छेद 200 जिसमें विधेयकों को राष्ट्रपति तक भेजना, अनुच्छेद 356 जिसमें राज्य में राष्ट्रपति शासन लगाने संबंधी बात है। तो इस रूप में अगर अपन देखें, इन अनुच्छेदों के तहत देखें तो कहीं ना कहीं ये केंद्र के एक एजेंट के रूप में काम करता है। राजनीतिक स्वार्थों को साधने के लिए इन अनुच्छेदों का सहारा लिया जाता है। तो केंद्र के द्वारा चाहने पर राज्यपाल उनके अनुसार कार्य कर सकता है। इसके अलावा तीसरी भूमिका इसमें वास्तविक कार्यपालिका के रूप में एज ए रियल एग्जीक्यूटिव, इसके तहत राज्य का मंत्रिमंडल जो भी निर्णय लेगा शासन से संबंधित, उसकी सूचना राज्यपाल को जरूर देगा। इसके अलावा मुख्यमंत्री की नियुक्ति करनी हो, महत्वपूर्ण पदों पर नियुक्तियां करना हो, तो वो सभी राज्यपाल के द्वारा ही नियुक्तियां की जाती हैं, उन्हीं के हस्ताक्षर द्वारा ये संभव होता है। इसके अलावा विधानसभा के सत्र को बुलाना हो, उसे स्थगित करना हो, विधानसभा के साथ साथ मंत्रिमंडल को भंग करना हो, तो ये सभी जो बातें हैं वो कहीं ना कहीं राज्यपाल को, गवर्नर को एक वास्तविक कार्यपालक के रूप में प्रस्तुत करते हैं। और आज का ये जो सेशन है वो डिजिटल वर्जन 2.0 JAYOTI VIDYAPEETH महिला विश्वविद्यालय जयपुर द्वारा तैयार किया गया है। मैं ये आशा करता हूँ कि आप मेरे डिजिटल सेशन से खुश हुए होंगे, संतुष्ट हुए होंगे। अगर आपकी कोई क्वेरी हो इससे संबंधित तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं इसे हल करने की ज़रूर कोशिश करूँगा। धन्यवाद।